हाँ जी good morning students of BA first year. अपनी नेक्स्ट ऑक्सफोर्ड एक्सरसाइज देखिए fortieth negative statements. It's a very easy exercise है ना? देखो, जो पहला पैराग्राफ दिया हुआ है ना, उसमें आप हर जगह पे देख सकते हो कि जो आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके बाद नोट लगा हुआ है। शॉर्ट में, है ना? डोंट डेंट एजेंट एक फुल में भी लगा हुआ है वॉज़ नॉट है ना? वॉज़ भी आपकी बी की फॉर्म हो गई वॉज़ तो एस भी बी की फॉर्म हो गई डू भी डेंट भी, है ना? तो इस तरह से ना हम नेगेटिव स्टेटमेंट्स बनाते हैं, यानी जो ऑक्सिलरी वर्ब है उसके बाद आप नोट लगाते हैं। अगर ऑक्सिलरी वर्ब दो है तो पहली वाली ऑक्सिलरी वर्ब के बाद हम क्या लगाते हैं? नोट लगाते हैं, ठीक है? तो आप देखिए इसमें क्या है, बी पार्ट देखिए, बी से ही मैं आपको करवा रही हूँ। ए पार्ट में तो यही चीज़ है, बस उन्होंने पैराग्राफ दिया हुआ है। बी देखिए नेगेटिव है ना, बी पार्ट में जो बी लिखा हुआ है, बी किसकी फॉर्म है, जैसे इज़, आर है ना, दोनों की है। तो बी की फॉर्म क्या आ गई, पॉजिटिव आर, नेगेटिव में क्या आ जाएगा, आर नोट. आर क्या ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके बाद क्या लग गया, नोट। तो नोट कहाँ पे लगेगा, ऑक्सिलरी वर्ब के बाद। शॉर्ट में क्या बन जाएगा, aren't, aren't dancing. Have, have seen, positive हो गया, हैव नॉट सीन, हैव क्या है आपकी, अगेन ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके बाद नोट लग गया, हैव नॉट सीन और haven't seen. Then modal verb है तो must stay, must not stay, negative बन जाएगा, मस्ट के बाद साथ में नोट लगेगा, मॉडल के साथ ही नोट लगेगा, और must not stay. Okay, like this. अब क्या है, अ, जो नेगेटिव स्टेटमेंट है, नोट या फिर एन अपोस्ट्रोफी टी, दोनों का मतलब सेम है, नोट और आंट। कम्स कब, कब, कब लगती है, after the auxiliary verb, auxiliary verb के बाद लगेगी, जो मैंने आपको पहले बता दी है, है ना। और ऑक्सिलरी वर्ब क्या होती है, is a form of be. Be में इज हो सकता है, आर हो सकता है, हैव हो सकता है, मॉडल वर्ब हो सकता है। जैसे कि मॉडल वर्ब में क्या क्या, must, can, could. Okay, then देखिए the girls are dancing, positive बन गया, लेकिन अगर हम नेगेटिव बनाना चाहेंगे तो क्या बनेगा, the girls are not dancing. Are क्या है आपका, ऑक्सिलरी वर्ब, आर के साथ नोट लगेगा। द मॉडम इज, इज क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब, उसके साथ लग गया not, is not working properly. I have not, have क्या है, अगेन ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके साथ नोट लग गया, seen the new Disney film. David has, has again auxiliary verb है, not got a car. I must not stay long, you can't, can आपका मॉडल वर्ब है, उसके साथ नॉट लग गया। तो in this way you can make the sentences. अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, नोट और एन अपोस्ट्रोफी टी, यानी दोनों का मतलब सेम ही है, नोट और aren't. Also comes after the main verb, ये मेन वर्ब के बाद भी आता है, है ना। पहले हमने क्या पढ़ा, ये ऑक्सिलरी वर्ब के पहले आता है, आ, ये आफ्टर द ऑक्सिलरी वर्ब है ना, ऑक्सिलरी वर्ब के पहले आता है। ऑक्सिलरी वर्ब कौन सी हो गई, इज हो गया, ऑक्सिलरी वर्ब के बाद आता है इज़ हो गया हैज़ हो गया, इसके बाद आता है, वैसे सेम बात यहाँ पे लिखी हुई है after the main verb main verb के बाद आता है, जैसे कि photos are not ready main verb क्या है? रेडी है ना? रेडी मेन वर्ब है ना? तो उसके क्या हो गया? पहले आ गया रेडी मेन वर्ब है, उसके पहले नोट आ गया। यहाँ पे क्या है? वॉर्म मेन वर्ब है, उसके पहले नोट आ गया। बात दोनों की सेम ही लग रही है वैसे। Auxiliary verbs comes after the auxiliary verbs ठीक है, वही बात है। ऑक्सिलरी वर्ब के बाद आता है और मेन वर्ब से पहले आता है। Comes after the main verb main verb के बाद आता है। Okay the photos are not ready yet है ना? If there is more than one auxiliary verb अगर एक से ज़्यादा ऑक्सिलरी वर्ब है तो मैंने आपको बताया ही था कि पहली वाली ऑक्सिलरी वर्ब के बाद नोट आ जाएगा। लाइक like, जो आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूज होता है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूज उसमें दो आते हैं ना हैज़ बीन तो जो हैज़ है उसके साथ लग जाएगा has not been should not have है तो शुड के साथ शुड हैव है तो शुड के साथ नोट लगेगा then have यानी दो ऑक्सिलरी वर्ब है तो पहली वाली ऑक्सिलरी वर्ब के आप बाद लगाओगे नोट then अगर आपका प्रेजेंट सिंपल है, ये आपने पहले भी कर रखा है, मैंने आपको बहुत बार बता रखा है फ़र्स्ट फ़र्स्ट ईयर को तो स्पेशली बता रखा है कि जो प्रेजेंट सिंपल है, उसमें अगर आप नेगेटिव बनाते हैं तो आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो डज लगेगा, अगर प्लूरल है तो डू लगेगा। सो पॉजिटिव में वर्क लग गया, नेगेटिव में क्या बन गया? Do not work और don't. Then looks doesn't look looks क्या है? ये क्या है? आप सिंगुलर के साथ लगा रहे हो, ऊपर वाला वर्क क्या था? प्लूरल के साथ था, तो लुक्स लग गया सिंगुलर के साथ, तो डजेंट लुक और doesn't look, does not look और doesn't look. Then past simple के साथ एंजॉयड, डिड नॉट एंजॉय, क्योंकि डिड पहले आ गया तो एंजॉय के साथ ईडी नहीं आएगा और डिडंट एंजॉय। ठीक है, इस तरह से आप सेंटेंसेस बनाएंगे। I don't work on Saturday, I के साथ डू लगेगा, डज नहीं लगेगा। अब दिस पार्ट ऑफ टाउन, एक सिंगुलर आ गया तो डजेंट लुक वेरी नाइस आ जाएगा। We didn't enjoy, है ना। द वर्ब आफ्टर नॉट और aren't does not end in S और ई डी, वो नहीं लगता है, वो तो आ, मैंने पहले ही बता दिया है कि अगर आपने नॉट और एन अपोस्ट्रोफी टी लगा दिया है तो उसकी जो वर्ब होगी वो एस और ई डी के साथ ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि आपने वो जो स्टार्टिंग वाला नेगेटिव बनाने के लिए do does ले लिया, उसी ने एस और जो आपका डिड है वो ले लिया, तो पीछे ई डी या फिर एस नहीं लगेगा। लास्ट पार्ट देखिए, सी नो और नॉट, इसमें भी आपने एक ही चीज़ देखनी है कि जो आपका नो है ये तो बिल्कुल स्टार्टिंग में लग सकता है, लेकिन जो नॉट है ये कहाँ पे लगेगा, वही हो गया ऑक्सिलरी वर्ब के बाद, ठीक है, जो आपकी वर्ब है ना ऑक्सिलरी वर्ब उसके बाद नोट लगेगा। जब अगर हम कहें no music is allowed after eleven, ठीक है ना, म्यूजिक से पहले नो लग गया, यानी नाउन के पहले नो लग सकता है, या फिर नो कब लग सकता है, नाउन प्लस एडजेक्टिव से पहले, ठीक है, एडजेक्टिव प्लस नाउन से पहले भी नो लग सकता है और अकेला नाउन के पहले भी नो लग सकता है, लेकिन जो नोट है वो ऑक्सिलरी वर्ब से पहले ही लगेगा। सो म्यूज़िक के आगे नो लगा है तो म्यूज़िक आपका नाउन है, और अगर म्यूज़िक को आगे ले लिया तो music is, is auxiliary verb है, उसके बाद नोट लगा हुआ है। Then there are no new houses, new क्या है, एडजेक्टिव है, हाउसेज क्या है, अगेन नाउन है, तो देखिए नो लगा हुआ है एडजेक्टिव और नाउन से पहले, वही हमने पढ़ा था ना ऊपर क्या था, नो म्यूजिक, म्यूजिक क्या है, नाउन है, तो उसके पहले नो लगा हुआ है। और अगर हम इसका दूसरा सेंटेंस बनाते हैं तो there are not, are क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके साथ नॉट लग गया, any new house in the village. We don't use no with a verb, जो नो है वो वर्ब के साथ नहीं यूज़ होगा, वो हमने पहले ही पढ़ लिया है कि वर्ब के साथ हमेशा not use होता है। सो, जो नो है वो या तो नाउन से पहले यूज़ होगा या, या फिर एडजेक्टिव प्लस नाउन से पहले यूज़ होगा। So this was your exercise forty. Okay, thank you students.